हेलो गुड मॉनिंग गाइस आई होप आप सब बहुत अच्छ होंगे लेट्स बिगेन विद आवर करेंट अफेर सेशन आज है बीस सब्टमबर चले शुरुआत करते हैं मैं क्वेश्चन नमबर वन के साथ सो आपको बताना है कि कौन से वैन्यू पे इन न्यू डेली आपकी होस्टिट दी लॉंच ओप पी-एम विशो कर्मा स्कीम ठीक है तो वह वैन्यू था इंटरनेशल कंवेंशन एड एक्सपो सेंटर यश्बूमी जहां पे प्राइमिनिस्टर नरेंदर मोधी ने पी-एम विशो कर्मा स्कीम लॉंच करी थी ठीक है पी-एम विशो कर्मा एड दी इंटरनेशल कंवेंशन एड एक्सपो सेंटर यश्बूमी इन न्यू डेली ओन दी ओकेजन ओफ विशो कर्मा जहिंती ठीक है जो की थी आपकी 17 सेप्टमबर को है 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 थराबाद लिबरेशन डे कब उबजब किया गया है तो है थराबाद लिबरेशन डे आपका 17 सेप्टमबर को उबजब किया जाता है हर साल ठीक है यूनियन होम निस्टर अमिशा जी ने होस्ट किया था नैशनल फ्लैग एट सेरिमोनियल प्रोग्राम एड़ दी प्रेट ग्राउंड इन सकंदराबाद ओन दी ओकेजन ओफ हैधराबाद लिबरेशन डे ओन 17 सेप्टमबर 2023 इसके वारे हम थोड़ी इस्टी जान लेते है जो पहले हैधराबद स्टेट थी ठीक है इंडिपेंडेस के टाइम तो उस पे रूल उस ताम जो रूल था वो निजाम का रूल था ठीक है और उनका नाव था मीर उसमान अली खान ठीक है तो उनका क्या था कि उन्होंने जैसी भारत अजाद होता है तो मना कर रहे थे इंडिया को जोइन करने से ठीक है आफ्टर इंडिया गेने इंडिपेंडेस फ्रों दी ब्रिटिश क्लोनियर रूल इन 1947 और इस एफ़र्ट तो मैंटेन इंडिपेंडेस लेट तो और उनका थ कि इंडियन गॉवर्मेंट और निजाम के बीच कुछ स्टैंड ओफ चल रहा था ठीक है फिर इनिश उसके बाद यह होता है कि हैधराबाद को इंटीग्रेट करने के लिए इंडिया में ठीक है इंडियन गॉवर्मेंट ने एक मिशन लॉंच किया और उस मिशन का नाम था ओप्रेशन पोलो तो ओप्रेशन पोलो आप मिशन ध्यान रखिएगा ठीक है उसकता है किसी एक्जाम में आपको देखने को मिल जाया है ठीक है ऐसे पूछ लेते हैं कुछिन तो ओप्रेशन पोलो आपका इस चीज से रिलेटेड था हैधराबाद को इंटीग्रेट करना था इंडिया में ठीक है और यह लोंच किया गया था सेप्टमबर 13 1948 में यह मिलिटरी ओप्रेशन था ठीक है जो कि मलब थोड़े तक चला था और इसके बाद निजाम ने सरंडर कर दिया और हैधराबाद इंडिया का इंटीग्रल पार्ट बन गया ठीक है एड़ा स्टेट स्टेट वस फोर्मली एनेक्स इंटो इंडियन उनियन ओन सेप्टमबर 17 1948 इस मार्ग दी एंड अफ निजाम रूल एंड इंटीग्रेशन ओफ दी इंडियन रिपब्लिक ठीक है तो यह चीज है बस आप ऑपरेशन पोलो का नाम देहन रखेगा और हैधरावाद को 17 सेप्टमबर को हैधरावाद लिबरेशन बनाया जाता है और उप्रेशन पोलो कब लूंच किया गड़ा सेप्टम थर्टी नाइटीन फोर्टीएट मैं ठीक है इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इस दीन मॉन्टेरियल प्रोटोकोल साइन हुआ जो कि एक इंटर इंटरनेशन एन्वारमेंट ट्रीटी है फोर दी फेजिंग आउट प्रोड़क्शन एंड कंजप्शन ऑफ ओजोन डिपलेशन सब्स्टांसी दैट कम इंटो दी फोर्स ओ को सेलब्रेट करने के लिए यह वाल्ड ओजोन डे बनाया जाता है ठीक है इस बार की थीम है मॉन्टेरियल प्रोटोकोल फिक्सिंग दी ओजोन लेयर एंड रिड्यूसिंग क्लाइमेट चेंज ठीक है आपको बनान है वट अनॉंसमेंट हैसी नोबल फांडेशन मेड रिगार्डिंग इस यह नोबल प्राइशन मेड रिगार्डिंग इस पार उन्हों ने क्या किया है कि जो नोबल प्राइज का इमांट ता वो बढ़ा दिया है ठीक है दविनर विल रसीव एं एक्ट्रा वन 2023 लोरेट्स अभी अभी मतलब नोबल प्राइज नेक्स मन्त अनाउंस उता है तो अभी उससे पहले नोने इस पर क्या किया है प्राइज मनी बढ़ा दिया विल रसीव टोटल फाइनेंशल रिवार्ड ऑफ 11 मिलियन स्वीडिश क्राउन विच इक्विलेंट तो एराउंड 9886 डोलर्स जो कि रफली हो गया आपका 8.1 क्रोट रूपी इस यह नोबल प्राइज विल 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 इनॉंस नेक्स मन्त ता लोरेट विल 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 इन्वाइज तो दी रसीव देरा ओवर्ड प्राइज सेर्मनी ओंड 10th of December विच इस अनिवर्थियों थी आवोर्ड फांडर एल्फ्रेड नोबल डेथ इन 1896 तो ही बात कह रहें कि जो मतलब नोबल प्राइज नेक्स मन्त एनॉंस हो जाएंगे तब हम डिसकूस कर लेंगे और जो नोबल प्राइज एनॉंस नेक्स मन्त हो जगें लेकिं जो आवोर्ड मिलेगा वो 10 दिसंबर जाता है जिस दिन एल्फरेड नोबल की जिनके नाव पर नोबल प्राइज मिलता है डेथ अनुवर्ष्री होती है ठीक है एक टीन नाइटीसिक्स में उनकी देथ थी तो उनकी जो डेथ है ठीक है उस जिन 10 दिसंबर गई तो उस मोके पर यह ओड दिया जाता है ठीक है और यह एक चितफ ढ prochain ठाग्ट है कि नोवल फीस प्राइज अगलग लग एन केटेग्रिस में जिआ जाते हैं तो लोई फिसक प्राइज्ड की का प्लीकरिय कört Earth पीसर कि वह प्राइज आपका ओसलो में दिया चाहिता तो यह प्राइज तो कहने बिन कि सारे प्राइज।rika आपको Stockholm में दिये जाएंगे लेकिन नोबल पीस प्राइज ठीक है आपको Oslo में दिया जाएगा तो यह प्लीज माग कर लिए जाएगा ठीक है वट इस दी नेम ओफ उधंपूर रेल्वे स्टेशन इन दी यूने टेरिटरी ओफ जमू एंड कश्मी तो उधंपूर रेल्वे स्टेशन का नाम चेंज करके रख दिया गया है कैप्टन तुशार माहजन रेल्वे स्टेशन ठीक है एंदी कनाक्शन फंक्शन वस ओर्गेनाइज अड़ि उधंपूर रेल्वे स्टेशन यूँन是啊 Dr. जी तेंडर से Forsyak । उधंपूर रेल्वे स्टेशन वाज पीने मेर्दिटेशन कैप्टन तुशार महजन रेल्वे स्टेशन ठीक है कैप्टर महाजन यह उधंपूर से थे ठीक है और यह ओफिसर थे नाइन पैरा के ठीक है आपको बता रहा है पैरा कमांडर स्पेशल फोर्स इंडियन आदमी की ठीक है तो हूँ लेड डाउन इस लाइफ वाइल डिफेंडिंग दी कंट्री दूरिंग दी फैब 2016 टेर अटक ओंधी जमू एंड कश्मीर एंटर पैनियोर्शिप डेल्पमेंट इंसिटूट बिल्दिंग इंडी साउथ कश्मीर फूल्बामाट डिस्टिक टीक है तो इन्हों ने अपनी कंट्री के लिए सुप्रीम सेक्रिफाइज किया है ठीक है तो अभी इनके नाम पर रख दिया गया है कि इन विच प्लेस डिड इंडियन जैवलीन थ्रोवर निरे चोपडा फिनिस इंदी मैंस इवेंट एड़ी डाइमंड लिग फाइनली एगवें यूएस से तो निरे चोपडा ने वी सेकंड प्लेस पे फिनिश किया ठीक है और उनकी थ्रोथ इस बार एटी थ्री पॉंट एटी मीटर की ठीक है और उनके सेकंड एवेंट में और फर्स्ट प्लेस पे आया इस ताइम चैक रिकाब्दू के जैकोब ठीक है जिनकी थोटी एटी फोर पॉंटीव मीटर नीरे चोपडा का वैसे बैस थ्रोई जो नेशनल रिकोर्ड है उनका वह एटी नाइन पॉंट नाइटी फॉर मीटर का ठीक है और वोन वर्ल चैंपियन सिल्वर मेडल एड़ीस और लास्ट यह उन्होंने इस सेम प्लेस वर्ल चैंपियंशिप जितीरी सिल्वर मेडल जीता आडी सेम वेन्यू लास्ट यह विदैन एटी एट पॉंट थर्ट मीटर एफर्ट इस यह तो शायद आप सभी को पता ही होगा ठीक है जितने भी क्रिकेट खेलती है ठीक है लेकिन जो नहीं खेलते हैं उनके लिए दुरूरी है सो आपको उताना है कि इंडिया ने श्रिलंका को कितनी विगेट से हराया और फाइनली इंडिया एशिया कप 2023 के टाइटल जी चुका है त श्रिलंका को हम टाउन में बुरी तरह इंडिया ने हरा दिया उनका टारगेट था 51 रंस का तो इंडिया शिक्स पॉंट वन ओवर में ही 51 रं बना दिये और श्रिलंका टीम वो आउट कर दिया था इंडिया तीक है और मोहमध सिराज ठीक है इन्होंने छे विकेट लिये ठ है और हार्डिक पांडेन तीन विकेट और जैस्पी उम्रान वेकुट ठीक है तो इंडिया ने इसली डिफीट कर दिया था ठीक है तो है तो चीजा आप ध्यान रखे खेगा ठीक है ऐश्यक अब इन्डिया ने जीता है यहाँ बेक सब्सुर्ण आइब विनर ओवर दीयर 1984 इंडिया ने जिता है, 1988 में भी इंडिया ने जिता है, 1990 में फिर इंडिया ने जिता है, 1995 में इंडिया ने जिता है, 2010 में इंडिया ने जिता है, 2016 में इंडिया ने जिता है, 2018 में इंडिया ने जिता है, और 2023 का भी इंडिया नहीं जिता है, और शिरलंका ने लास्ट येर का ज अचीव दी माइल स्टोर ऑफ कंप्लेटिंग 10,000 तो रोई शर्न ने भी 10,000 रन पूरे कर लिया है कि इसमें ODI क्रिकेट में ठीक है और ऐसा करने वाले रोई शर्मा सिक्स्त बैटर बन गया है फ्रों इंडिया ठीक है एंड फिफ्टिंथ ओवरॉल तो कंप्लेट 10,000 तो इं 10,000 रन इन नहीं है कितने 241 इनिंग में यह कंप्लीट करें जो की सेकंड फास्टेड है फास्टेड अथाज आट अम यह आफ्ड़ सोई 205 इनिग तो कोली ने यह काम 25 इनिंग में कर दिया था ठीक है और रोई शर्मा का भी फास्टी इन भी 241 में का था और अपने अभी लास्ट वीक डिसकस किया था कि विराट कोली ने भी स्कोर कर रहा है फास्टें थर्टीन थाउजन ट्रॉन इन ओडियाई वह दी फास्टे तू स्क्रोल दी माल्स्टोर्म तीक है अए ब मतिले, लिए तो वस्त टू स्क्राइब सवादे फ़ार मीच छोडाँ significa जैबाने एंच ने ने हम चुछ माले लिखाने मिख़ टैब किवस्टेट विस्टेट को हाली में डोल्ञ यूनेकी लिस्ट में डाल दिया गया है तो यह है कहां पे शांतियनिकेतन लोकेटिड तो यह है वेस्स पेंगोल में अब होते हैं ने शांतियनिकेतन वो फेम्ड प्लेस है वेस्स पेंगोल में जहां पे पोई रविंदरनाथ टैगोर जी ने बिल्ट था था विश्व भारती ओवर सेंचुरी अगो and has been inscribed on the UNESCO World Heritage List How many coastal states and union territory were involved in the beach clean-up drives organized by the Ministry of Earth Sciences So Ministry of Earth Sciences ने ठीक है जो एक campaign launch किया था उसमें 8 coastal states और 4 UTs ने participate किया था ठीक है और यह organized कर रहा था Ministry of Earth Sciences ने beach clean-up drive ठीक है at 79 location in 8 coastal states and 4 UTs of the country 16 और 17 September तक यह चला ठीक है और यह 17 September को क्या होता है 17 September को था आपका International coastal clean-up day ठीक है तो उस particular day पर क्या है यह campaign launch किया गया था ठीक है 16 और स्तार को जो आपका 2030 स्वच सागर सुरक्षित सागर ठीक है beach clean-up drive by 5 M.O.S. Institute जो आपका International coastal clean-up day अना यह observe करा जाता है हर साल worldwide in the third Saturday of the September every year ठीक है तो थर्ड सेटरड़े को यह observe किया Saturday कब तापका 16 September को so guys I hope you like this lecture मिलते है next current conversation में तब तक टेक केर झाल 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 झाल